Cricket के दुनिया में भगवान की उपाधि पा चुके भारत के महान बल्लेबाज Sachin Tendulkar ने बीते बुधवार नोएडा में जारी ऑटो एक्सपो में शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने अपने बेटे Arjun Tendulkar पर कई बातें बताई। मास्टर ब्लास्टर Sachin Tendulkar के बेटे Arjun Tendulkar भी इंटरनेशनल Cricket में एंट्री मारने के लिए कमर कसकर तैयार हो रहे हैं। Sachin महान क्रिकेटर रहे हैं और इसका काफी दबाव उनके बेटे पर भी है। Sachin ने अपने बेटे का साथ खुद की तुलना पर कहा कि उसे Arjun ही होना चाहिए। Sachin ने कहा कि Arjun को Arjun रहना चाहिए और उन पर मेरे नाम का दबाव नहीं होना चाहिए। किसी की किसी से तुलना नहीं होनी चाहिए। उसका फोकस खेल और उसके जुनून पर होना चाहिए। एक पिता के रूप में मैं यही चाहता हूँ। तुलनाएं तो होती रहेंगी, अगर वे करना चाहते हैं तो वे करेंगे, लेकिन मैंने अपने पिता से यही सीखा है कि जो भी काम आप कर रहे हैं उसी पर अपना फोकस रखें, बाकी की चीजें होती ही रहेंगी। आपको बता दें, Sachin ने अपने चौबीस साल के इंटरनेशनल Cricket करियर में खेल के सभी फॉर्मेट में चौंतीस हजार तीन सौ सत्तावन रन बनाए। उन्होंने रिकॉर्ड सौ सेंचुरी और एक सौ चौसठ हाफ सेंचुरी अपने नाम की। N M F news की रिपोर्ट।